रात में ये क्रीम लगा लो शादी होने तक चहरा बिल्कुल साफ गोरा और मुलायम हो जाएगा अक्सर वो लेट क्या जिनकी शादी होने वाली हैं और चहरे पर एक यूनिक ग्लोव इसकीन को लाइटन और फ्वेर करना चाहती हैं वो अपनी सकीन पर मैडिकेटिट क्रीम का यूज कर लेती हैं लेकिन नतीजा निकलता है कि साइड इफेक्ट हो जाते हैं सकीन पर पिंपल्स बारिक दाने निकलाते हैं एक एसी क्रीम जो आल सकीन टाइक को सूट करें साथी होममेड हो और नैच्रल हो तो आज की इस वीडियो में मैं आपको होममेड नैच्रल वाइटनिंग क्रीम बनाकर दिखा रही हूं जो भी इस क्रीम को यूज करेगा उसके स्कीन में बहुत ज़ादा योध होगा बिना किसी नुकसान कि आपके स्कीन का गलो भी होगा साथी कॉंपलेक्शन भी लाइट हो जाएगा सबसे पहले इस क्रीम को बनाने के लिए आपको चाहिए दही दही की दो चमच डालिए जेल भी यूस कर सकते हो इसमें मिला देल अलोविरा जेल और इसके बाद आपको चाहिए आलमंड ओयल 2-3 डॉप्स या फिर आप्टी स्पून भी डाल सकते हो घर आपके ड्राय स्किन है अगर अगर अल्सकिन है तो आप दो से तीन डॉप्स डालें आलमंड ओयल उसके बाद 4-5 बूंदे lemon juice अच्छी तरह से लें लेंगे अच्छी तरह से लेंगे जब तक क्रीमी ना आजाए तब तक आपको इसे मिक्स करते जाना है जब अच्छी तरह से मिक्स हो जाए और क्रीमी कंस्टेंसी के जैसी आने लगे तो आप इस क्रीम को किसी ग्लास बॉटल में स्टोर कर लीजे और इसे आपको फ्रीज में स्टोर करना है अगर आप इसे फ्रेजमस टोड नहीं करते तो आपके ये क्रीम खराब हो सकती है और इसे राख को सोने से पहले अपने चेहरे पर अप्लाई करें अप्लाई करने के बाद अच्छी तरह से मसाज करें जब तक ये स्किन में टोटली अब्सर्फ ना हो जाए और अच्छी तरह से जब अब्सर्फ हो जाए तब आप इसे ओवरनाइट छोड़ सकते हो सुभा में अपने फेस वाश के साथ स्किन को वाश कर लीजिए बहुत ही ज़्यादा असरदार होमेड क्रीम है इसके इस्तमाल से आपके स्किन की डेड़ सेल्स हट जाएंगी साथी संटेंसे वह डैमेज भी खत्म हो जाएगा डाक्नेस भी दूर होगी साथी आपके स्किन नैचरली तरीके से ब्राइट और लाइट होगी सो आई होप गर्ल्स में ये वीडियो आप सबको यूस्फुल लगी हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिएगा थैंक्स पॉर वाचिंग बबाई